से हमने 5G mobile लिया है ना, हम JIO TRUE 5G को अनलिमिटेड यूज़ ही नहीं कर पा रहे। हमारा जो नेटवर्क है वो बार बार 5G से 4G में शिफ्ट हो जाता है। हम 5G area में भी हैं, हमारे यहाँ 5G भी आ चुका है, हमने 239 से ऊपर का रिचार्ज प्लान भी करा रखा है, लेकिन जब भी हम डाटा यूज़ करने जाते हैं तो हमारे को अनलिमिटेड डाटा तो नहीं मिलता। हमारा जो 4G data है वो कटता रहता है और हमारा पूरा डाटा खत्म हो जाता है। पहले मैं 5G use कर पा रहा था, अब मैं 5G use नहीं कर पा रहा। भाई मैं क्या करूँ, कौन सी सेटिंग करूँ जो हमारे को अनलिमिटेड 5G देखने को मिल जाए। तो मेरे भाइयों आज के वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाली सेटिंग, अगर आप लोगों ने इन्हें ऑन कर लिया तो उसके बाद भाई आप अनलिमिटेड JIO TRUE 5G का मजा ले सकते हैं और अनलिमिटेड डाटा आप लोग यूज कर सकते हैं। तो मेरे भाइयों जो मैं सेटिंग बताऊंगा वो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, और वीडियो आपको आज की कहीं भी पसंद आते है तो वीडियो को कर देना एक लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल पर कर देना। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, कुछ भी क्वेश्चन कुछ भी सवाल अगर आप लोगों का रहता है तो डायरेक्टली आके आप मुझसे वहां पर पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। मोबाइल की होम स्क्रीन पे मैं आ चुका हूँ। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, यहाँ से वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना भाई, एक एक स्टेप अगर आपने मिस किया तो आप लोगों का बार बार शिफ्ट होगा 4G में डाटा और अनलिमिटेड डाटा आपको नहीं मिलेगा। दूसरी बात मेरे भाइयों, कुछ ऐसी सेटिंग्स हैं जो आप लोगों को ऑन करनी होती है लेकिन आप लोग नहीं करते, जिसकी वजह से बार बार डाटा 4G में शिफ्ट होता है। तो करना क्या है, यहाँ से ध्यान से समझ लो। सबसे पहले मोबाइल की कुछ सेटिंग्स हैं, आप लोगों को उन्हें ऑन कर लेना है। मोबाइल में चले जाना, मोबाइल में आप लोगों को सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद मोबाइल नेटवर्क में चले जाना और यहाँ पे सिम वन में आप लोगों ने अपना सिम डाला होगा, उसके बाद सिम वन पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे प्रेफरेंस नेटवर्क टाइप मिलता है आप लोगों को। इस पे अगर 4G है तो 5G में कर लेना, अगर कन्वर्ट होता है ना तो भाई यहाँ पे आके सबसे पहले यही काम करा करो, जब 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 शिफ्ट होता है ना तो 5G से 4G से 5G में बार बार शिफ्ट करके देखा करो, ताकि आप लोगों को ये रहे कि भाई हाँ यहाँ पे से हमारा तो 5G में है, अब यहाँ से तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद भाई बैक करा करो और यहाँ पे देखो ऑपरेटर नीचे लिखा हुआ आ रहा होगा, सबसे नीचे यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी मेरा JIO TRUE 5G Jio लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, 5G लिखा हुआ आ रहा है, JIO TRUE 5G है। अगर आप लोगों का यहाँ पे JIO TRUE 4G लिखा हुआ आता है या जियो 4G लिखा हुआ आता है तो आपने ऑपरेटर पे क्लिक करना है और यहाँ पे से इसे ऑफ करके आप लोगों ने मैनुअली नेटवर्क को सिलेक्ट करना है। अगर यहाँ पे मैनुअली सेलेक्ट करके JIO TRUE 5G आपका आता है तो इसका मतलब तो आप 5G coverage में हो अभी, इसलिए आप लोग यहाँ पे से नेटवर्क सेलेक्ट कर लोगे। अगर 5G नहीं आता तो मेरे भाइयों आप लोगों को सबसे पहले अपने मोबाइल को और खुद को 5G area में ले जाना होगा, वहाँ पे जाके इस नेटवर्क पे सेलेक्ट करके आपको मैनुअली 5G पे सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे से कोई दिक्कत नहीं आने वाली। फिर भी मेरे भाइयों अगर आपको तब भी कोई दिक्कत आती है तो तब आप लोगों ने क्या करना है, एक बार एसेस पॉइंट नेम में चले जाना और एसेस पॉइंट नेम में जाके आप लोगों ने ये तीन ऊपर डॉट मिल जाते हैं, इस पर क्लिक करके रीसेट एसेस पॉइंट नेम आपको इस पर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर देता हूँ, आप लोगों का अगर 4G में चलेगा तो फिर ये 5G में आ जाएगा, ठीक है। ये सेटिंग भी यहाँ पे से कर लेना। इसके बाद भी भाई दिक्कत आ रही है कि भाई हमने ये भी करके देख लिया, कोई प्रॉब्लम हमारी सॉल्व नहीं हो रही, तब आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने जाना है माई जियो एप्लीकेशन में, ठीक है, वाले पे क्लिक करना, ठीक है।
अनलिमिटेड वाले पे क्लिक करना और यहाँ पे चेक यूजेस पे चले जाना, 5G check uses पे। तो यहाँ पे आप लोगों को दिखा देगा कि आप लोगों ने कितने बजे से कितने बजे तक यहाँ पे 5G data use किया हुआ है, ठीक है। अगर आप लोगों को 4G का देखना होगा तो यहाँ पे आपका 4G का भी दिखा देगा, तो वो चीज़ आप लोग आप यहाँ पे से देख सकते हो। आपने बोला कि भाई मैंने यहाँ पे भी सब चीज़ें सही कर ली। इसके बाद आप लोगों ने मोबाइल 5G पे चले जाना, जो ऑप्शन मिलता है। इसके बाद मेरे भाइयों आप लोगों को नीचे आना, नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन वाला ऑफर मिलेगा। इस पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना। गेट स्टार्टेड पे जब आप क्लिक करोगे तो आप लोगों को पता है अगर आप लोगों को जियो welcome offer मिला हुआ होगा तो ये सारे चारों ट्रिक आपको हो जाएंगे और आपका मोबाइल अपडेट होना चाहिए। मेरा अपडेटेड है तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा 4G में 5G इस समय चल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेट न्यूज़। अगर आप लोगों का ये भी यहाँ पे से भी सही है और अगर नहीं होता तो आप लोगों को अगर यहाँ पे बताता कि भाई सेटिंग ऑन कर लो, तो आप लोगों को यहाँ पे से जाके बैक आना है और बैक आने के बाद भाई आप लोगों को मोबाइल नेटवर्क में जाना है। मोबाइल नेटवर्क में जाने के बाद भाई सिम वन में चले जाना और यहाँ पे से आके आने के बाद आप लोगों को प्रेफरेंस नेटवर्क टाइप में 5G पे कर देना और दोबारा से एक बार जाके देख लेना कि भाई आप 5G आप लोगों का चल रहा है या नहीं। इसके बाद भी अगर नहीं होता तो आप लोगों ने क्रोम में जाना है, ठीक है भाई, क्रोम में चले जाना। क्रोम में जाने के बाद भाई आप लोगों ने एक न्यू पेज ओपन कर लेना। न्यू पेज ओपन करोगे तो यहाँ पे आके आप लोगों ने लिख लेना है Jio true five G, Jio true 5G आप लोगों ने लिख लेना है। इसके बाद जो सबसे पहला वाला ऑप्शन आएगा Jio true 5G experience largest 5G, आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना। इस पर यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे अगर आपका 5G device है तो इसे चेक कर लेना। नीचे आना, नीचे आने के बाद भाई आप लोगों ने यहाँ पे अपना स्टेट चेक कर लेना है। स्टेट चेक करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैं अपना स्टेट डाल देता हूँ उत्तराखंड, ठीक है। उत्तराखंड डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पे दिखा देगा कौन कौन से आपके स्टेट में कहाँ कहाँ 5G है, ठीक है। तो आप लोगों ने ये चेक कर लेना है। इसके बाद शो इंटरेस्ट पर आप लोगों को क्लिक करना है। सो इंटरेस्ट पे आप लोग जैसे ही I am interested पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग अपना मोबाइल नंबर डाल देना है जियो वाला, ठीक है। ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद भाई यहाँ पे चलिए मैं नंबर डाल ही देता हूँ, वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करोगे तो आप लोगों के बोलेगा thank you for your interesting और यहाँ पे बोलेगा कि भाई अगर आप लोगों को जियो welcome offer नहीं मिला है तो मिल जाएगा। और अगर जैसे कई बार ऐसा भी होता है भाई जियो welcome offer मिल जाता है लेकिन आप फाइव 5G coverage में नहीं होते, तो इन्हें यहाँ पे से मैसेज डाल देना। मैसेज डालने के बाद भाई अगर 5G coverage में नहीं है तो हो सकता है जल्दी आपको 5G coverage भी मिल जाए। इसके बाद भी भाई अगर दिक्कत आती है तो दिक्कत आने के लिए आप लोगों को 198 पे कॉल करना होगा जियो के, और वहाँ पे आके आप लोगों ने को बोलना होगा कि भाई हम अपने मोबाइल के अंदर हमारे हमारे पास 5G mobile भी है, 4G हमारे पे सिम भी है, हमने 5G data plan भी 239 से ऊपर का करा रखा है, लेकिन हमारे को बार बार 5G के जगह 4G data हमारा कटता है, हमको क्या करना चाहिए। तब वो आप लोगों को वहाँ पर बताएंगे कि भाई आप लोगों की हम यहाँ पे से कंप्लेन रजिस्टर्ड कर लेते हैं, कंप्लेन रजिस्टर्ड कर देना और कंप्लेन रजिस्टर्ड करने के बाद उन्हें बोल देना कि भाई हमारे को जल्दी से जल्दी इसका समाधान दीजिए। तो आप लोगों को 24 से 48 घंटे के अंदर भाई कंफर्म है कि आप लोगों की डाटा जो, जो ये आप लोगों का 4G data cut रहा है और आप लोगों को सिग्नल प्रॉब्लम हो रही है ना 5G data की, 5G नेटवर्क की, तो ये आपकी दूर हो जाएगी। अड़तालीस घंटे के अंदर आप कंप्लेन रजिस्टर्ड करा देना और अड़तालीस घंटे बाद आपको उनकी तरफ से कॉल भी आएगा या मैसेज आएगा कि भाई हमने आपकी रिसॉल्व जो प्रॉब्लम थी वो रिसॉल्व कर दी है, अब आप लोग अनलिमिटेड 5G का मजा ले सकते हो। उसके बाद आप लोग अनलिमिटेड तरीके से 5G use कर सकते हो। I hope मेरे भाइयों आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। नहीं आई तो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लेना। कुछ भी दिक्कत कुछ भी परेशानी होती है वहाँ पे आप डायरेक्ट मैसेज करना, सबको रिप्लाई मिलता है, आपको भी मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।